हेलो एब्रिवन तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सूजी और आलू से बनने वाला एक स्नैक्स जो उपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट होता है यह सुबर शाम चाय के साथ ऐस स्नैक्स आप से ले सकते हैं या फिर बच्चों के लिए भी आप इसे बना सकते हैं तो इसे बनाने के लिए मैंने एक पैन गरम किया है और उसमें डाला है दो चमच तेल, सरसो के दाने, जीरा और तिल के दाने जब यह अच्छी तरीके से भूं जाते हैं तो इसमें डाले हैं बारिक कटी हुई हरीमिर्च और अद्रक इन सभी को अच्छी तरीके से तलने के बाद इसमें डाला है दो कप पानी जब पानी में थोड़ा सा उबाल आ जाए तब इसमें हम डालेंगे एक कप सूजी, एक कप सूजी में दो कप पानी, मसालों में मैंने डाला है नमक, लाल मिर्च और चाट मसाला, इसकी कितनी कुएंटिटी है वो आपको जब यह टाइट हलवा टाइप से हो जाए अपना शेप ले ले तब इसे हम गैस से उतार लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे लगब 10-15 मिट में ही मेरी यह सूजी ठंडी हो गई है अब मैं इसे एक बाउल में निकाल लूँगी बाउल में निकालने के बाद हम इसका एक डो तैयार करेंगे डो में हम हमारा मिलाएंगे यह जो सूजी हमने रेडी करी है वो साथ ही इसमें मैंने 3-4 आलू मैश करके अच्छी तरीके से डाले हैं आलू अच्छी तरीके से उबला होने चाहिए ताकि इसका एक सॉफ्ट डो तैयार हो साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ हरा धनिया बारिक कटा हुआ इससे यह दिखने में भी अच्छे लगेगा साथ ही इसका टेस्ट भी काफी अच्छा आएगा इससे अच्छी तरीके से मसलते हुए हम इसको लंबा लंबा शेप में इसे रेडी करेंगे और इसके हम अपने शेप में हमें जो भी शेप देना है हम उस शेप में इसे कट करेंगे आप इसे गोलगोल शेप में भी दे सकते हैं और इस तरीके से जैसे मैंने करा है इसे आप लंबा लंबा भी कट कर सकते हैं या छोटी-छोटी पूरियां बना कर उसका भी शेप दे सकते हैं, आप इसका अपनी मन चाहिए जो भी आपको लगे, आप वाला शेप दे हैं, हमारे सूजी के स्नेक्स का शेप बनका पूरी तरीके से रैडी है, अब हम इसे फ्राइ करेंगे, फ्राइ करने किदे मैंने एक कड़ाई को गरम किया है, और उसमें तेल डाला है, तेल हम फ्राइ करने की हिसाब से ही डालींगे, गेस की flame को मैंने medium to high रखा है थोड़े-थोड़े करके डालेंगे एक साथ सारे snacks को हमने इसमें नहीं डाला हुआ है सूझी के और इसी तरीके से मैंने अपने सारे snacks को fry कर दिया है दिखने में काफी सुंदर लगते हैं और काफी crispy भी हैं अंदर से soft हैं आप इसे बच्चों को, बड़ों को, सभी को काफी ज़्यादा पसंद आएगा, बच्चों को आप लंच बॉक्स में भी रख सकते हैं, अब यह दी वीडियो आपको पसंद आ ही गया है, तो सब्सक्राइब भी तो करते चाहिए, तैंक यूँ